बाई लोग आज हम सुरू करने वाले हैं नई गेमिंग सीरीज और इसका नाम है रैंच सिमुलेटर रैंच सिमुलेटर में तुम बता दूँ रैंच यह डबलू आर येंच वाला रैंच नहीं है जो हीट मैंन मुद्धार से किसी के खोफड़े माद और फूट जाता है यह व तो आज है अपने चैनल पर माइंच चल ला हुता है और यहां पर अगर मैं तुम इसकी थोड़ी बहुत बैक्स्ट्रोइब कर दो बादा है नहीं है यह कैसा ही है मैज़े वाला गेम लेकिन हागर तो बहुत बैक्स्ट्रोइब जो दी गई है वह तुम्हें तुमें तुम है कुछ काम मिला आता है नहीं हम सोचते है चलो बहिया दा जी के आखरिक्षा पूरी कर लेते हैं और मतलब कुछ काम मिला तो मिल जाएगा तो हम अपने फैमिली रांच प्राइब पर देखते हैं भाई पूरा सब कोई तूटा फूटा पड़ा पड़ा है घर वर टूट इस भाइ ने पूरा एक मिल डॉलर का बिजने के करेंगे तो वह उसका पार बाइप लेगे क्रिक्ता के इसमें घुर बाइपया जादा तो यह पानीन डॉलर खुरेंगे खरीते हैं कितने बेचते हैं क्या होता है इसा फाइनाइस का सिस्टम होता है इसके अंदर तो उसे समझ के हमें इसके अंदर बिजनस करना होता है थोड़ा बहुत काम भी करना होता है पूरा भाई घरवा रेकंस्ट्रक्ट करना पड़ता है पूराना हटा के न्या बनाना मतला हम इसे दिन में कनवर्ट करें तो 6 दिन से भी उपर करीकरी साथ दिन के बीचे मतला बंद आगा 24 गंटे पूरे हफ़ते रिकोर्ड करें तो बनती है वीडियो तो तुम समझ सकता है इसमें कितने माहत लगी कि इसे पूरी को एड़ भी करना हो सब कुछ करना तो एक सबसे पहले हमारे लेफेंट साइड वे पढ़ती है पार्किंग में अंदर चलके रेखते हैं लुक तो देखी सकते हो कैसा है और यहां पर बढ़ते अपनी पहली काड़ी के तरफ जो कि एक एक एटीव यह रेक है तुम्हाई ने यही अंदर घुमने फिरने के लिए उसक उन्होंने खरीद रखी थी से अबने असेंबल करके यूज करना शूगा था वैसे लकडी बहने के लिए काफी अच्छी है लकडी वूड प्लैंक्स होगा बनने के लिए इसके बाद में यह है मतलब ऐसी कोई चोटा मूटा सवान जैसे की आजवास लेके जाना हो उसके ल जाना हो स्लिपिंग वैज उसके बाद में है अपना एक पीक अप ट्रक यह थोडरा बहुत समान लाना हो इसके लिए उैएब ठोड़े समयान के लिए ृष्षा इसयों आपना यह बड़ावाला यह ऐपना यह बाई यह है बड़ा वाला ट्रक कि इसमें चार गाया जाते हैं एक साथ होगा बहुत सारे लाइफ स्टॉक्स मतलब अनिमल्स आने तो उसके लिए यह बैस्ट है और उसके लिए लेक करते हैं हम तो यहां पर आ गया जाते हैं अपने तेल के कनस्तर यहां पर मतलब काफ़ी सारे देखिसक्तों इसका इसके लेफटान साड़ में काफ़े ओएल टैंक्स पूर रख गया यहां पर है अपना एक श्लिपिंग बैग टाइब यहां पर मतलब सोने मोने का हो जाता है पहले यही से सूथते था हैं और यहां पर राइट साइड में आ जाता है अपना हैंना हैं यहां पर भाई 30-30 मुर्गी हैं एक-एक में यह जो सपेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश्पेश दो तो काफी बड़ा घर है तो इसलिए एटीवी लेगे चलना पड़ेगा किया वैसे पैह तक जाएंगे बाई दिमाग की दही हो जाएगी रास्तर पोच्ट पोच्ट तो यहां बाई लेफ्ट साइड में आगे अपने सूरो का इलाका राइट में तो हैं ही सारा मुर्गिय लेकिन बाई ऐसा नहीं है इतने जाला सूर हो गया था बड़ी मुश्किल से उसाफ करें बने फिर यहां लाके भी आट दस छोड़े हुए है एक तो भी गया उनमें से पिछे देखोगे तुम आगे के पार्ट में और यहां पर यह ग्रेंडरी है यह सूरो के लिए है इसक एक भी खाने के लिए ग्रेंडरी है और पारी के लिए विन मिल है और ट्रांजिशन टाइप गान लो एक तरह से वैसे लोडिंग एरिया है यहां पर शाला जितने भी समाने वह लोड होता है यह जो गेट देख तूम इदर की साइड में अपना राइट साइड में सवर्स पूरा बड़ा ग्राॉड आप इस लाके में खूलता है तरफ से जो ग्राउड है यहाँ इस वाली बिल्डिंग से गवर्ड है एक तरफ से ग्राउड जो है वीछे के जादा है और दो साइडों पर इसके आ जते हैं जो फैंस है वो कि बाद भाई अगे आजाता है अपना यह पूरा इस्टोर होता है कूब लंबा इलाका यह जितनी भी सेफ टाइप बनी हुई है कबर्ड सी यह सब में सोसेज रखे जाते हैं अपना मुगरो का इलाका और यह जैसे हम अंदर चलते हैं तो देख सकते हैं काफी साइट टेबल है साब टोके रखे हैं एक्स के लिए गाय और यह इसके आगे शाल से यहां पर गाय रती है यहां पर इनका खाने फिरे पर सिस्टम में उपर लाइट लगे पड़िया है यह काफी साइट से सीर्सली मुझा पूरे लान लान देख लो यार चलते जाए चलते जाए करीब करीब 30-40 से करीब है और यहां पर एंड वे लेसा कि बालती भालती काम सीसली अर यह इत्सिर्स दीज और यह लिए उनके इनदर चीज बनता है इन ब liberation के इन दालल के और इनके ऐनके इंदर श्टोर होता है जो एक कबर टार बढ़नी हुई है घर में जाने का एक रस्ता तो यह अग जैसे है और यहां पर एक छोटा वाला गेट लगावा है लेकिन हम पार्किंग दस्तर चलेंगे और आगे हम पार्किंग में और यहां सबसे पहले यह एक लागा रसा जो तुम कब्रा देख रहे हो बाइब लिए जासे सब्सक्राट जो एक्स्राट होता है और मतलब जो भी सम्माने हार्डवे का कुल मिला कर वह सब यहां पर अन्दर की एंटरन्स पूरा कोडिडोर है यहां पर यहां पर यह यहां पर काफिसारी टेवल लगी गई गई पैरल पैली सी जिसे मुए निकले तो हम आ जाते हैं वापिस है कोरीडॉर में कोरीडॉर ऐसा थोड़ा सा L-shape । यहां से पिछ्छा का इलाका देख सकते हैं असानी से काफ़ी लंबी चोड़ी बालकनी है वह अभी संसेट सी का टाइम है बिल्कुल सांज सी हो जी है तो इसे अंध्य-अंध्य सा हो रहा है कुछ खास दिखने है नहीं तो यह से काफी सही व्यूग आ जगता है और भाई यह वार जो कमरा है यह है भाई की सैटिंग के लिए कदरी पिंक-पिंक इसी कमरे के पिछे ज जैसे मालो कहीं पर गलती से कोई और कलर हो जाता है और उसे रिप्लेस करना हो तो भाई सफिचेंट अमांट ओ पेंट है और भाई यहां पर बाल करनी है जैसे मतलब काड़ी से कुछ समान अनलोड करना हो उसके लिए दोन नहीं है इस कमरे में भी इसके साइड में अपना जो भी बिल्डिंग मत्रियल है उसका कमरा मतलब इसके अंदर लकडी और भाई मैटल जो भी बिल्डिंग मत्रियल इसके इंदर इसके इसके इंदर इसके इंदर इसके बाल करनी है और भाई यहां से अराम से समान अनलोड कर जा सकते निचे गाड़ी लागे खड़ी कर दो और भाई यहां से अनलोड कर लो, ड्रेक्ट बाल करें से, तो भाई लोग इस कमरे के बहार से जैसे हमें सीडी से उपर की तरफ आते हैं, तो हम देखते हैं भाई यह लाला रंग का कोईडोर, भाई इसमें बीच में कई साए पिलो भी पड़े हुए हैं, थोड़ा सा सपोर् भाई यह देख लो, यहां पर अपना सोने के लिए बैट पड़ा है, भाई चलके देखते हैं, भाई ऐसी बालकनी ना चारो माई है घर के, जिसे कि बाई चारो तरफ से अलग-अलग एंगल लेकर, हैडशोट फिल जा सके हैं, इसके बाई बाई इसके दूसरा और की बाई भाई लोग बात करें इस वाली बालकनी की तो भाई यहां से अपना पूरा अंद्र का हिसाब करता है, को सामने बाई ना उसा है, उसके पर वो पार्किंग दिख रही है, भाई अब बने आगी तरफ तो यहां पे एक दूसरी बालकनी है, उसके जस्ट सामने, और यहां से पूरा भाई का भी मिलता है, तो भाई इसके बाद में यहां पर आ जाता है अपना एक और चोटा सा, इसके अंदर भी कुछ खास है नहीं, भाई यह अपनी बैठक है, बैठक में से भाई एक बालकनी का द्रवाजा खुलता है, और भाई यह बालकनी उसके जस्ट उपर है लाल वाल करी है यह उसके जस्ट उपर है, यहां से एक सीडी आ जाती है और यह एक दम हमें पुछा देती है, टोप वाले फ्लोप है, बाद च्छत है उसके यह बाद बाद की बनी हुई है, और बाकि पूरी च्छत है, यहां से एक दम खुला आस्वान देखता है उपर, आजबाजू का काफे कुछ देखता है, तो भाई यह तो था कि फाइनली यह बनके देखता कैसा है, लेकिन इससे बनाने की जो जैनी है, वो इससे भी ज्यादा एक्साइटिंग है, और इससे भी ज्यादा मजाएगा उसमें, और आगे के पार्ट से हम उस सारे को कवर करें कि यह बना कैसा आखिर है।